हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Desi Profit Talk. और आज हम बात करेंगे कि आप अगर किसी भी बैंक से कार लोन वगैरह लेने जाते हो तो आप अपने कार लोन के इंटरेस्ट को जो है कैसे जो है 100% फ्री कर सकते हो। तो इसके बारे में हम आपको फुल इंफॉर्मेशन देंगे कि कैसे आपकी जो है पहले आपको मंथली ईएमआई कैलकुलेट करके बताएंगे, उसके बाद बताएंगे कि टोटल इंटरेस्ट कितना बनेगा, फिर आपको बताएंगे कि उस इंटरेस्ट को आप जो है कैसे तो 100% कैसे फ्री कर सकते हो। तो ये कंप्लीट इंफॉर्मेशन देंगे हम इस वीडियो में। और आप बताएंगे अगर आपको लोन के ऑफर वगैरह जानने वो आप कहां से चेक कर सकते हो। तो पूरा वीडियो को जो है आखिर तक वॉच करिएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए आज शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो हम चलते हैं अपने ईएमआई Calculator पे, जहां पे हम आपको मंथली ईएमआई कैलकुलेट करके बताएंगे। तो यहाँ पे हम चलते हैं Best EMI calculator पे, यहाँ पे कार लोन के सेक्शन पे, और सबसे पहले हम कार लोन का अमाउंट डाल देते हैं। तो मान लीजिए हमने अमाउंट डाल दिया छह लाख रुपए, कि छह लाख रुपए का मुझे कार लोन लेना है। अब रेट ऑफ इंटरेस्ट किस पे मिलेगा, तो अभी हम बात करेंगे एसबीआई से। एसबीआई से आप कार लोन वगैरह में यहाँ पे क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है, तो चलते हैं एसबीआई के ऑफिशियल साइट पे। तो देखिए यहाँ पे जो SBI car loan की जो है स्कीमें वगैरह चल रही है, इसके तहत जो 8.40 से स्टार्टिंग होगी और मैक्सिमम 9.20 तक जाएगा। यहाँ पे ये ध्यान रखने की बात है, यहाँ पे आपका सिविल स्कोर जो है वो काफी अच्छा होना चाहिए, तभी आपको बैंक होगी लोएस्ट interest rate पर लोन प्रोवाइड करेगी। तो हमने जो interest rate लिया वो 8.40 लिया हुआ है। वहीं इनकी जो दूसरी स्कीम है लॉयल्टी कार लोन स्कीम, इसमें 8.35 से स्टार्टिंग होगी, 9.15% तक जाएगा। फिर यहाँ पे SBI green car loan भी है, ये इलेक्ट्रिक कार्स के लिए होता है, तो 8.20 से स्टार्टिंग होगी, 8.65% तक जाएगा। तो हमने अभी के लिए जो रेट ऑफ इंटरेस्ट लिया वो 8.40 ही ले लिया है। तो चलते हैं अपने ईएमआई Calculator पे। यहाँ पे देखिए हमने interest rate डाल लिया 8.4। अब लोन टेन्योर हमें 7 साल के लिए लेना है, मैक्सिमम आप कार लोन जो है 7 साल के लिए ले सकते हो। तो यहाँ पे लोन टेन्योर हमने 7 साल सेलेक्ट कर लिया। अब देखिए आपका मंथली ईएमआई और टोटल इंटरेस्ट कैसे क्या बनेगा। तो मंथली ईएमआई देखिए आपका बन रहा है नौ हजार चार सौ बहत्तर रुपए। इंटरेस्ट आपको पे करना पड़ेगा लगभग एक लाख पंचानवे हजार छह सौ सत्ताईस रुपए आपको टोटल इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। और टोटल पेमेंट आपको जो बैंक को वापस करनी होगी वो करनी होगी सात लाख पंचानवे हजार छह सौ सत्ताईस रुपए। तो इस तरीके से आप इस वेबसाइट से तो पहले अपना मंथली ईएमआई और टोटल इंटरेस्ट निकाल सकते हो कि कितना आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, कितना आपका मंथली ईएमआई बनेगा। अब हम आप आगे बढ़ने से पहले हम आपको एक वेबसाइट के बारे में बताना चाहेंगे जिसका नाम है Desi loan all banks loan offer. इस वेबसाइट पर आपको हर बैंक के लोन के ऑफर वगैरह मिल जाएंगे, जैसे कि पर्सनल लोन हो, होम लोन हो, कार लोन हो, टू व्हीलर लोन हो, एजुकेशन लोन हो, इन सब के आपको ऑफर वगैरह के लिंक मिल जाएंगे। और भी कुछ इंपॉर्टेंट लिंक वगैरह, जैसे कि अगर आपको interest rate वगैरह चेक करना है, एलिजिबिलिटी चेक करनी है, ईएमआई कैलकुलेट करनी है, तो उन सब के आपको लिंक वगैरह इस वेबसाइट पर मिल जाएंगे। और यहाँ पे क्रेडिट कार्ड के भी काफी सारे ऑफर वगैरह चल रहे हैं अभी। तो जैसे कि यहाँ पे देखिए आईसीआईसीआई बैंक का क्रेडिट कार्ड में यहाँ पे नो एनुअल फीस और ज्वाइनिंग फीस है, तो आप क्रेडिट कार्ड यहाँ से ले सकते हो। यहाँ से अप्लाई करने का जो बटन आएगा आपके पास। फिर यहाँ पे आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का क्रेडिट कार्ड भी है, जिसमें आपको काफी अच्छा जो है रिवॉर्ड पॉइंट वगैरह मिल रहा है। अगर आप जो है शॉपिंग वगैरह करना पसंद करते हो तो आप ये क्रेडिट कार्ड जो है ले सकते हो। उसके बाद अगर आपको आईसीआईसीआई बैंक का होम लोन मतलब अप्रूवल चाहिए तो इसका भी लिंक भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे आपको काफी कम interest rate पर जो है यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक आपको होम लोन प्रोवाइड कर रही है। तो यहाँ पे देखिए आपको ऊपर ऊपर ही जो है ऑफर वगैरह के लिंक मिल जाएंगे और नीचे आएगा तो जैसे यहाँ पे अगर किसी पर्टिकुलर बैंक के home loan, personal loan, car loan, two wheeler loan पे जाना है तो आप जो है यहाँ पे सारे लिंक वगैरह दिए हुए हैं, तो इन लिंक पे आके जो है चेकआउट कर सकते हो। तो इस वेबसाइट का जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, एक बार जाके जरूर चेकआउट करिएगा। आप चलते हैं अपने ईएमआई Calculator पर, जहां पे हम आपको बताएंगे कि आपका जो ये इंटरेस्ट है, ये जो इंटरेस्ट है एक लाख पंचानवे हजार छह सौ सत्ताईस रुपए, इसको आप जो है इंटरेस्ट फ्री कैसे कर सकते हो। तो इसके लिए आपको करना होगा एक काम, आपकी जो अभी ईएमआई बन रही है नौ हजार चार सौ बहत्तर रुपए, उसमें आपको कुछ और अमाउंट जो है जोड़ के वो आपको एसआईपी म्यूचुअल फंड में जो है इन्वेस्टमेंट करनी है। तो मान लीजिए अभी आपकी ईएमआई चल रही है नौ हजार चार सौ बहत्तर रुपए और यहाँ पे आपने छह लाख का लोन लिया था सात सालों के लिए, रेट ऑफ इंटरेस्ट 8.4% है। तो यहाँ पे इस ईएमआई पे अगर आप जो है तीन हजार रुपए प्लस कर देते हो, तीन हजार रुपए की एक एसआईपी म्यूचुअल फंड में जो है इन्वेस्टमेंट करते हो, और जिस बैंक से लिया है, मान लीजिए एसबीआई से आपने अगर कार लोन लिया तो आप एसबीआई में ही जो है इनकी एसआईपी स्कीमें वगैरह चलती वो आप देख सकते हो। तो अभी हम उसके बारे में भी बताएंगे। तो तीन हजार रुपए का जो है आप एसआईपी में मान लीजिए इन्वेस्ट करते हो, जितने साल के लिए आपने लोन लिया है उतने ही साल के लिए आपको एसआईपी में भी इन्वेस्ट करना है। तो यहाँ पे मैंने जैसे सेवन इयर्स के लिए लोन लिया तो मुझे सेवन इयर्स के लिए ही जो है यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करनी होगी, क्योंकि एसआईपी का खेल ये है कि यहाँ पे जितने ईयर्स आप टेन्योर जो है बढ़ाओगे उतना ही जो है रिटर्न आपको ज्यादा मिलेगा। तो यहाँ पे ये होता है। तो यहाँ पे जो हमने मान लीजिए एसआईपी तीन हजार रुपए की एक एसआईपी करा लीजिए, तो आप मान लीजिए मेरी मंथली ईएमआई लगभग बारह हजार जो है कुछ रुपए आपको देने पड़ेंगे टोटल, जिसमें नौ हजार रुपए आपकी मंथली ईएमआई होगी और तीन हजार रुपए आपको एसआईपी में इन्वेस्ट करना है हर महीने। अब हम बताते हैं कुछ एसआईपी की स्कीमें वगैरह, जैसे कि एसबीआई की कौन कौन सी स्कीमों में इन्वेस्ट कर सकते हो, यहाँ पे क्या रिटर्न मिलेगा। उसके बाद हम एसआईपी जो है कैलकुलेटर से आपको जो है एक्सपेक्टेड रिटर्न आपको बताएंगे। तो चलते देखिए एसबीआई की एसआईपी देखिए कौन कौन से यहाँ पे चल रही है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले नाम आता है SBI Blue Chip Fund. यहाँ पे इसका देखिए वन ईयर का रिटर्न, थ्री ईयर का रिटर्न और फाइव ईयर का रिटर्न जो है दिखा हुआ है। तो उसके हिसाब से आप जो है रिटर्न देख सकते हो कि एवरेज एक रिटर्न क्या आ सकता है। तो SBI Blue Chip Fund में देखिए एक साल के लिए 9.75 मिला है, तीन साल के लिए 13% पर मिला है और पांच साल के लिए 21.68% पर मिला है। ऐसे ही SBI Contra Fund है, यहाँ पे भी 6.8% पर मिला है, यहाँ पे एक ईयर के लिए, तीन ईयर के लिए 10.53 और फाइव ईयर्स के लिए 18.48। तो हमने ये देखा कि आपको जो है जो आपको एसआईपी में इन्वेस्टमेंट करनी है तो वो लॉन्ग टाइम के लिए करनी है, लगभग जो है पांच साल से कम के लिए तो आपको करनी नहीं है, क्योंकि पांच साल के कम में आपको कोई ज्यादा फायदा वगैरह नहीं होगा। और यहाँ पे देखिए जितनी भी इनकी एसआईपी की स्कीमें वगैरह चल रही हैं उसमें जो एक्सपेक्टेड रिटर्न है फाइव ईयर्स का वो लगभग देखिए चौदह पंद्रह परसेंट के आसपास का तो है और उससे ज्यादा भी जा सकता है। देखिए जैसे इसमें इक्कीस परसेंट गया है, नीचे आएगा तो यहाँ देखिए चौबीस परसेंट गया है, इसमें देखिए सैंतीस परसेंट गया है। SBI small and mid cap fund में देखिए एक ईयर में ही ट्वेंटी परसेंट जो है रिटर्न गया है और तीन ईयर में इक्कीस परसेंट गया और पांच ईयर में जो है यहाँ पे सैंतीस पॉइंट फोर फाइव परसेंट जो है रिटर्न आपको मिला है। अब हम चलते हैं अपने एसआईपी कैलकुलेटर पे और यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपको आप यहाँ पे एसआईपी में मंथली इन्वेस्टमेंट तीन हजार रुपए आपको करना है।
अब यहाँ पे एक्सपेक्टेड रिटर्न जो हमने माना है वो अगर आप सात साल के लिए, जैसे यहाँ पे टाइम पीरियड हमने सात साल सेलेक्ट किया, जितने साल के लिए हमने कार लोन वगैरह लिया है उतने ही साल के लिए हम जो है टाइम पीरियड सेलेक्ट करेंगे। एक्सपेक्टेड रिटर्न जो मैंने सेलेक्ट किया वो पंद्रह परसेंट किया है और इससे मैक्सिमम भी जा सकता है और इससे कम भी हो सकता है, ये जरूरी नहीं है। तो उसके लिए जो है आप देख सकते हो यहाँ पे एक्सपेक्टेड रिटर्न जैसे आपको बताया कि पांच साल में जो एक एवरेज आता है वो पंद्रह परसेंट के हिसाब से आपको आपने मान लिया। तो तीन हजार रुपए की आप मंथली एसआईपी कराते हो पंद्रह परसेंट के एक्सपेक्टेड रिटर्न पर सात सालों के लिए। तो देखिए आपने कितना टोटल अमाउंट इन्वेस्ट किया और आपको कितना जो है रिटर्न मिला। तो आपने देखे टोटल इन्वेस्टेड जो अमाउंट है वो है दो लाख बावन हजार रुपए। आपको जो रिटर्न वगैरह मिलेगा वो मिलेगा एक लाख चौरानवे हजार नौ सौ चार रुपए। टोटल वैल्यू जो हो जाएगी आपके अमाउंट के पूरा तो वो हो जाएगी चार लाख छियालीस हजार नौ सौ चार रुपए। तो देखिए आपको जो रिटर्न मिला वो मिला है एक लाख चौरानवे हजार नौ सौ चार रुपए, जो कि आपके कार लोन के लगभग बराबर है। आपका, आपका पूरा कार लोन का इंटरेस्ट जो है यहाँ पे हंड्रेड परसेंट फ्री हो जाएगा। आपको यहाँ पे देखिए इंटरेस्ट पे करना पड़ता एक लाख पंचानवे हजार छह सौ सत्ताईस और आपने एसआईपी जो जो है रिटर्न कमाया वो लगभग कमाया एक लाख चौरानवे हजार नौ सौ चार रुपए। और ये तो मैंने एक रिटर्न एवरेज माना है पंद्रह परसेंट, जरूरी नहीं है आपको पंद्रह पर मिले, आपको सोलह पर भी मिल सकता है, आपको सत्रह पे भी मिल सकता है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि आपका जो इंटरेस्ट है वो आपको ऐसे ही जो है अपना हंड्रेड परसेंट फ्री कर सकते हो। तो आप अगर ये जो तरीका है ये आप जो है सिर्फ कार लोन में नहीं यूज कर सकते हो, इसको आप जो है होम लोन में भी, होम लोन में तो और ही अच्छी तरीके से यूज कर सकते हो कि होम लोन जो है मिनिमम दस साल के लिए लिया जाता है, मैक्सिमम उसको तीस साल के लिए आप ले सकते हो। अगर आप तीस साल के लिए मान लीजिए दो हजार रुपए की भी एसआईपी वगैरह करवाते हो तो आपका रिटर्न वगैरह जो है आपका इंटरेस्ट जितना भी बनेगा उसका उससे भी आपका रिटर्न वगैरह ज्यादा हो जाएगा। तो इस तरीके से आप जो है अपना इन्वेस्टमेंट प्लान जो है बना के चल सकते हो। इस तरह आप अपने लोन को इंटरेस्ट फ्री बना सकते हो। तो ये तरीका आपको कैसा लगा? तो I hope आपको हमारी इन्फॉर्मेशन जो है पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। और इस साइट पर जो है विजिट करना मत भूलिएगा। अगर आपको लोन के ऑफर वगैरह जानने हैं, क्रेडिट कार्ड के ऑफर वगैरह जानने हैं, क्रेडिट कार्ड के लिए ऑनलाइन अप्लाई वगैरह करना है तो आपको यहाँ पे कोई भी एनुअल फीस और ज्वाइनिंग फीस देने की जरूरत नहीं है। काफी डिटेल में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी इस वेबसाइट पर, तो इस वेबसाइट पर जो विजिट करना मत भूलिएगा। इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। और हमें कमेंट करके बताएगा आगे आप किस बैंक के बारे में हमसे home loan, personal loan, car loan, two wheeler loan के बारे में जानना चाहते हो तो हमारे किसी भी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हो। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।